नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Windies women versus Pakistan women's A के बीच जो खेला जाएगा मैच। सेकंड टी ट्वेंटी होगा, फर्स्ट टी ट्वेंटी हो चुका है जहाँ पे ना बहुत कमाल का विनिंग था fantasyduniya मेंबर्स का। I hope ये भी कमाल का जाएगा। फर्स्ट टी ट्वेंटी जो हुआ था वो मैंने लाइव भी देख रहा था, इनका कुछ मुझे देखने को मिला। जो पिच है ना वो बहुत ही ज़्यादा गए स्लो मुझे लगा था। मैं डिस्कस करूंगा इस टॉपिक में, आप थोड़ा वेट करना। इनका पास के रिकॉर्ड भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ, करने वाला हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस जो सेफ और रिस्की सब कुछ, एंड क्या कुछ चेंजेस हो सकते हैं। तो फाइनल टीम के लिए एंड फाइनल विनिंग्स के लिए आप वीडियो पूरा देखना, एंड वीडियो अगर देखोगे तो एक बेटर टीम क्रिएट कर पाओगे small league and grand league दोनों के लिए। तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल दबा लो, ताकि इसके बाद के कवरेज हंगेरी तो चल रहा है गैस खत्म ही हो गया, बुल्गारिया टी टेंस होंगे और अदर्स डोमेस्टिक इंटरनेशनल होंगे, तो सभी के एक्सक्लूसिव कवरेज मिलते जाएंगे इस चैनल में। चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल दबा लेना। तो मैं आता हूँ एनालिसिस सेक्शन में। सबसे पहला नाम वेन्यू और सर विव रिचर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड, जहाँ पे 130 के आसपास वुमेन्स क्रिकेट में एवरेज स्कोर होता है, बट यहाँ पे थोड़ा कम भी बन सकता है। साढ़े छः से इंडियन टाइम स्टार्ट होगा, बारिश तो होगा नहीं जितना फिलहाल रिपोर्ट है, आप भी सर्च करके देख सकते हो। तो पूरा मैच होना चाहिए। एंड फाइनल अपडेट के लिए इस मैच के रिलेटेड, मतलब प्लेइंग इलेवन अपडेट अगर मुझे मिलता है और अदर्स अपडेट भी मिलता है तो मैं आपको ना टेलीग्राम पे दे दूंगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, सिंपल ब्लू कलर का लिंक होगा टेलीग्राम का, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से ज्वाइन हो जाना। अगर लिंक काम नहीं किया, 99% चांस है काम करने का, स्टिल अगर काम नहीं किया तो टेलीग्राम पे आप जाके at the rate team F D F search कर सकते हो। तो ये कुछ चौदह हज़ार नौ सौ से ज़्यादा ऑलरेडी ज्वाइन मेंबर्स मिलेंगे, यहाँ पे ज्वाइन होना है आफ्टर टॉस अपडेट्स वगैरह के लिए। तो मैं ना फटाफट से स्टैट स्टार्ट करता हूँ आपके लिए। तो सबसे पहले हम लोग लास्ट मैच में आते हैं, ठीक है। आप लाइक करके स्टार्ट करो, मोटिवेशन बना रहेगा। विंडीज वुमेन ने 96 बनाया था आठ विकेट लॉस करते हुए। पाकिस्तान वुमेन 98 रन तीन विकेट लॉस करते हुए चेस कर लिया था। अगर आप ऊपर से देखोगे तो आपको लगेगा यार पाकिस्तान वुमेन एक स्ट्रॉन्ग टीम है, नो डाउट स्ट्रॉन्ग टीम है, एक्सपीरियंस टीम है। इनका सभी प्लेयर्स ना इस मैच में भी खेले थे ना, मोटा मोटी सभी प्लेयर्स 90% प्लेयर्स का इंटरनेशनल रिकॉर्ड है। तो सब कुछ देखते हो तो पाकिस्तान वुमेन्स बेटर लगेगा आपको। बट मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा दो चीज़। एक, वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स के पास भी बहुत ज़्यादा ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर्स है एंड बहुत ज़्यादा लेफ्ट स्पिनर्स है, तो यहाँ पे ना मैच बनता है वेस्ट इंडीज़ के लिए। दूसरा बात, इन्होंने 96 रन बनाया था बैटिंग फर्स्ट करते हुए, जो बहुत ही कम माना जाएगा। पाकिस्तान वुमेन ये 98 रन जब बना रहे थे ना, मतलब 96 जब चेस कर रहे थे ना, एटीन अठारह से ज़्यादा ओवर निकाला था पाकिस्तान वुमेन चेस करते हुए, और बहुत प्रेशर में थे, स्पेशली मिडिल ऑर्डर में बहुत ज़्यादा प्रेशर में थे। एक टाइम में तो मैच एकदम बराबर का था, अगर वो एस गजनबी मिसफील्ड नहीं करता तो मैच अलग भी कुछ बन सकता था। तो यहाँ पे एंड हाँ, बहुत ज़्यादा ना एजेस भी निकला पाकिस्तान वुमेन्स का। मैं मैच देख रहा था तो आपको मैं समर अप करके बताऊंगा, वेट करना, पहले हम लोग स्कोर कार्ड वेरी कर लेते हैं।
आर बॉयज़ पंद्रह बनाया था, बारह बॉल में तीन चौका था इनका। आर विलियम्स ने अच्छा स्टार्ट दिया, फिर इनका मिडल ऑर्डर गाइस धराशायी हो गया। गजनबी यहाँ पे बीस बनाए थे, जिन्होंने सत्रह बॉल में बीस मोस्ट प्रोबेबली बनाए थे और एक भी बाउंड्री नहीं था इनका, ठीक है। बॉलिंग से मंगरू ने बॉलिंग किया था जो वन डाउन खेले थे, दो नौ पे एक विकेट। ये पीछे कॉट बिहाइंड आउट किया था। ये राइट आर्म ऑफ स्पिन कर रहा था जितना मैंने देखा इनको। विंसेंट आया था वन डाउन। गजनबी ने गाइस मीडियम राइट आर्म मीडियम कराते 2.5 ओवर में ten run wicket less. Kiana Joseph bowling अच्छा कर रहे थे, पकड़ के बॉलिंग कर रहे थे, एंड इनका बॉल ना थोड़ा तेज़ भी है और थोड़ा बाउंस बाउंस भी है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स लगे मुझे देख के, तो यहाँ पे ना इनको बनते हुए दिख रहा है इस मैच में कुछ अच्छा भी कर सकता है ये। फ्रेसर बहुत नीचे खेले थे, बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे एंड गाइस आपको ये ना राइट आर्म मीडियम करते हुए भी दिखेंगे। शुरू में कर रहे थे मोस्ट प्रोबेबली राइट आर्म मीडियम कर रहे थे। सुग्रीम का बॉलिंग मुझे अच्छा लगा, बन रहा था, गेम बन रहा था जब सुग्रीम बॉलिंग कर रहे थे, गेम बन रहा था जब के स्कल्स बॉलिंग कर रहे थे। दोनों ने अच्छा बॉलिंग किया, एक एक विकेट निकाला एंड किफ़ायती बॉलिंग भी था। S Bruce right arm medium कुछ खास किया नहीं, एंड इसाक शुरू में बॉलिंग किया था एक ओवर। अब देखिए क्या हो रहा है, अब क्या हो सकता है, ठीक है। पहले हम लोग चलो एक बार पाकिस्तान वुमेन भी देख लेते हैं। सोहेल ने इक्कीस बनाया था बट स्लो खेले थे। चालीस बनाया था जफर ने, नॉट आउट थे। कायनात ने छः बनाए थे। सिद्रा नवाज पहला बॉल में आउट हुआ था, मुंगरो ने इनको आउट किया था। सिद्रा नवाज बहुत ही गाइस खराब रिकॉर्ड है इनका बैटिंग के साथ, मैं आऊँगा इस पॉइंट में। नहीदा खान भी बारह रन बनाया के नॉट आउट थे। यहाँ से पाकिस्तान में जो अच्छा लगा वो पाँच ही बॉलर इंट्रोड्यूस हुआ। आयमन ने चार ओवर डाले, इकबाल ने चार और एम तारिक ने चार डाले और शमीन ने चार और एक विकेट चार ओवर डाले Kainat Imtiaz. Kainat Imtiaz one down batting कर रहे, चार ओवर डाल रहे तो डिफॉल्ट कैप्टन बन जाते हैं। आयमन अनवर बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है, जनता बना रहे कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर आप भी जा सकते हो। और शमीम डोमेस्टिक में कैप्टनसी भी करते हैं, जो ट्रायंगुलर सीरीज हुआ था वहाँ पे भी अपनी टीम के लिए कैप्टनसी किया था, एक्सपीरियंस प्लेयर है। तो ओवरऑल ये समर अप हो गया। अब मैं कुछ पॉइंट बताऊंगा। अगर यहाँ पे उल्टा होता है, मतलब पाकिस्तान वुमेन बैटिंग फर्स्ट करते हैं और गाइस 100 से कम रन बनाते हैं जो बना सकते हैं गाइस, तो ओपोनेंट शायद चेस कर ले West Indies women. West Indies women अच्छा फाइट देगा इस मैच में भी, स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो गाइस अच्छा खासा विकेट भी निकालेंगे, बिकॉज इनके पास ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर्स है। बार बार बता रहा हूँ, ये जो पिच है यहाँ पे हेल्प होता है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। ये मैचेस के आगे ना कुछ दिन आगे प्री सीजन कैंप चल रहा था जब इनका, वहाँ पे भी जो सी आ, मतलब इंटर स्क्वाड मैचेस हुए थे वहाँ पे भी ना दो प्लेयर ने बहुत अच्छा किया था। वेस्ट इंडीज़ वुमेन की ऑब्वियसली बात कर रहा हूँ, ये एंटीगुआ में है तो वेस्ट इंडीज़ वुमेन खेलेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे के स्कल्स ने तीन विकेट निकाला था वो मतलब इंटर स्क्वाड मैच में, और सुग्रीम ने तीन विकेट। अब स्कल्स ने जो तीन विकेट निकाला था ना वो ओपोनेंट थे एस टेलर जैसे टीम के अगेंस्ट ये अच्छा खेला था। तो के स्कल्स और सुग्रीम आपके लिए बहुत अच्छा चॉइस होने वाला है, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट। तो गाइस आप मस्ट हैव मेरे हिसाब से रख सकते हो, रिस्की हो सकता है बट ये मैचेस अगर आप रिस्क लोगे तो बहुत बेटर रिजल्ट होगा। अगर आप सेफ और डिफ़ॉल्ट जाना जाने का ट्राई करोगे तो आई डोंट थिंक ये बहुत कुछ खास कर पाओगे ऐसे मैचेस में। अब आता हूँ मैं ना थोड़ा सा पास्ट रिकॉर्ड में बताना चाहूँगा। आर बॉयज़ वीकी सेक्शन से अगर आपको बैटिंग से कुछ पॉइंट चाहिए तो आर बॉयस ले लेना, अगर विकी सेक्शन से आपको ज़्यादा ग्लव्स से पॉइंट चाहिए तो सिदरा नवाज ले लेना। दो रीज़न है, जो सिदरा नवाज है बहुत अच्छा वीकी है, मतलब पीछे से आपको छूटते हुए नहीं दिखेगा सिदरा नवाज से ज़्यादा, बट आर बॉयस छोड़ सकते हैं, but R Boyce with bat थोड़े ज़्यादा एफिशिएंट है, तो मैं शायद आर बॉयस को ट्राई करूँ। सी फ्रेसर में इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड देखोगे तो कुछ खास बता नहीं रहा है इनके बारे में, दस मैच पाँच इनिंग्स तिरपन रन, पाँच मैच चार इनिंग्स तिरपन रन, बट हाँ ये इन्होंने बॉलिंग डाले थे, बट स्टिल मैं शायद इनको ट्राई ना करूँ। Z James, J Joseph, guys Pakistan women change करेगा ये पक्का है, श्योर है कि पाकिस्तान वोमेन अपने जो प्लेइंग इलेवन है उसमें चेंजेस लाएंगे, तो इसलिए आप पूरा वीडियो अंत तक देखना, बहुत यूजफुल होगा आपके लिए आफ्टर टॉस डिसीजन लेना। आर विंसेंट मैं शायद ना लूँ, विलियम्स को ले लूँगा, डोमेस्टिक रिकॉर्ड कुछ खास है नहीं, बट हाँ इन्होंने फर्स्ट मैच में ना पॉजिटिव स्टार्ट निकाला, अच्छा खेला तो ले लेंगे। ग्रीमोंट डोमेस्टिक में उन्नीस मैच अठारह इनिंग्स एक सौ चौहत्तर run and guys forty six over wicket है बारह, ठीक है। ये सुग्रीम नहीं है, ग्रीमोंड है। अब ग्रीमोंड अगर खेलता है तो मेरी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन भी होंगे, राइट आर्म ऑफ स्पिन करा लेते हैं, बट हाँ खेलेंगे तो फर्स्ट मैच में खेले नहीं, मैं थोड़ा सरप्राइज था, लेट्स सी क्या होता है इस मैच में, बट अगर खेलेंगे तो ये आपके लिए एक मतलब आग बंद करो और ले लो वाले पिक है। S Bruce right arm medium है तो मैं शायद ना लूँ। Munro right arm off spinner है, डोमेस्टिक में ठीक ठाक रिकॉर्ड है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। गजनबी का अगर देखोगे ना, मैं यहाँ पे एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, गजनबी विद बैट देखिए डोमेस्टिक में बीस मैच में एक सौ ग्यारह रन है, ओवर डाले केवल बारह, एक ही विकेट निकाले, मतलब बॉलिंग ज़्यादा कराते नहीं है। अब यहाँ पे हो सकता है कि जो तीनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर मैंने आपको डिस्कस किया, कियाना जोसेफ, फिर हो गया गाइस अब एस सुग्रीम और के स्कल्स, तीनों को शायद टीम कंप्लीट ओवर कराए। Even right arm off spinner Munro भी अपना चार ओवर कंप्लीट कराए। उस सिनेरियो में गजनबी शायद थोड़े कम करते हुए बॉलिंग मुझे दिख रहा है इस मैच में, शायद कम करे। स्कल्स का डोमेस्टिक रिकॉर्ड थोड़े एवरेज है, बट कियाना जोसेफ तेरह मैच दस इनिंग्स में इकसठ रन, सैंतीस ओवर सात विकेट है। तो डोमेस्टिक में ना कियाना जोसेफ एक एक्सपीरियंस साइड प्लेयर है, तो मेरा मानना है कि आप इनको रख लेना। और मैं सुग्रीम के बारे में डोमेस्टिक में ज़्यादा मिला नहीं, बट मैंने आर्टिकल पढ़ा था तो इन्होंने लिखा था कि अच्छे खासे बॉलिंग है, एंड इवन मैंने बॉलिंग भी देख रहा था तो मुझे अच्छा बॉलर लगा। सुग्रीम बॉल आगे करने को ट्राई करता है। सुग्रीम सुग्रीम का ना एटलीस्ट तीन से चार बॉल ऐसा हुआ है जो आयशा जोसेफ इनसाइड आउट मारते हुए ना बैट का इनर एज लगते हुए विकी का लेफ्ट साइड से निकला है। तो ये अगर इनसाइड एज अगर थोड़ा कम लगता है और अगर नहीं लगता है तो शायद ये इनको एक आधा और बोल्ड भी मिल जाता था। पहला पॉइंट है, सुग्रीम का बात कर रहा हूँ, अच्छा बॉलिंग कर रहे थे, बॉल आगे डाल रहा था और जो के स्कल्स है ये बॉल को फ्लोट भी कर रहे थे अच्छा खासा ऑफ स्टंप का बाहर, मतलब थोड़ा फ्लाइट दे के जो फ्लोट होता है वो डाल रहा था। तो ये दो देखते हुए ना मेरा मानना है कि अगर बॉलिंग फर्स्ट करता है करता है तो इन दोनों को जरूर अपने टीम में रख लेना। पाकिस्तान में नहीं तो सिदरा नवाज देखोगे बावन मैच छब्बीस इनिंग्स एक सौ तिरपन, कुछ खास कभी भी किया नहीं है विद बैट, बट हाँ विकी इंडियन के इंडिया के तानिया भाटिया जैसा है, बहुत ज़्यादा विकी से पॉइंट देते हैं, बट हाँ तानिया भाटिया थोड़े ज़्यादा बेटर बैट्समैन भी फिलहाल बन चुके हैं कंपेयर टू सिदरा नवाज। बाकी यहाँ पे तो आपको बड़े नाम मिलेंगे, जे खान, नहीदा खान, ये वगैरह, मुनीबा अली, तो ये लोग खेलते हैं तो ले लेना बड़े प्लेयर्स, अगर शायद ना खेले, खेलना तो चाहिए नहीं इनको, सीनियर प्लेयर के लिए खेलना था उमाइमा सोहेल को।
यहाँ पे खेल लिया। मुझे लग रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली इस मैच में नहीदा और उमैमा सोहेल से कोई एक नहीं खेलेगा और इनमें से जो नहीं खेलेगा वो सीनियर वुमेन्स के लिए खेलेंगे, बिकॉज मुझे लग रहा है सीनियर वुमेन में जो ओपनिंग किया था जे रॉफ, मुझे नहीं लगता फिर से चांस मिलेगा जे रॉफ को। आइडियली एक ओपनर है नहीं और सीनियर वुमेन्स के लिए खेलने वाले प्लेयर भी नहीं लगते। यहाँ से कुछ चेंजेस जैसे लाइक आयशा जफ़र अगर सीनियर वुमेन में चले जाते हैं और जे रॉफ अगर आ जाएंगे तो आप देखोगे नहीदा खान को ओपन करते हुए। अदरवाइज आयशा जफ़र अगर खेलेंगे तो आयशा जफ़र ही ओपन करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। सिद्रा अमीन ये भी एक ओपनर है, अगर कोई ओपनर से नहीं खेलता है तो सिद्रा अमीन ओपन कर सकते हैं, अदरवाइज मिडिल ऑर्डर खेलेंगे। ये भी अच्छे खासे ओपनिंग कर लेते हैं, ट्राई कर सकते हो सिद्रा अमीन, डोमेस्टिक में ठीक ठाक परफॉर्मेंस। आयशा नसीम मिडिल ऑर्डर खेलते हैं, सीनियर के लिए खेलते हैं। देखिए मैं सभी प्लेयर्स के बारे में नहीं बता रहा हूँ, जैसे कि अलिया रियाज ये लोग खेलेंगे नहीं, निदा दर ये लोग खेलेंगे नहीं इस टीम के लिए। पाकिस्तान ने ना 26 मेंबर का स्क्वाड अनाउंस किया और उसमें से ना उन्होंने क्लियर करके बताया नहीं कौन से प्लेयर सीनियर के लिए खेलेंगे, कौन से प्लेयर जूनियर के लिए खेलेंगे, ठीक है। तो थोड़ा बोलना मुश्किल है, बट लाइक बड़े प्लेयर्स नहीं खेलेंगे। मुझे लगा था कायनात इम्तियाज़ भी नहीं खेलेंगे, बट कायनात खेल लिया। उनका बर्थडे भी था कुछ दिन आगे, मैं उनको फॉलो भी करता हूँ, तो बहुत अच्छे खेलते हैं गाइस। कायनात नाम जैसा है काम भी वैसा है। तो पंद्रह मैच में इनका अच्छा खासा रिकॉर्ड है, इंटरनेशनल में बाईस ओवर में छः विकेट भी है। Must have must be captain vice captain हो जाएंगे अगर खेलते हैं तो। एंड मेरा मानना है ना, पर्सनली मुझे लगता है कि इनको और बड़े जो प्लेयर्स हैं उनको सीनियर के लिए खेलना चाहिए और डोमेस्टिक के कुछ प्लेयर्स को चांस मिलना चाहिए, जो आई थिंक इस मैच में आपको मिलते हुए दिख रहा है। अनम अमीन सीनियर के लिए खेलते हैं ज़्यादातर, बट हाँ कुछ प्लेयर जो आ सकते हैं इस मैच में, मैं उनके बारे में डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। उसमें से जैसे कि साबा नज़ीर होते हैं, सादिया इकबाल खेले थे लास्ट मैच में, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। लेग स्पिनर सईदा रूप शाह खेल सकते हैं, अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं गाइस सईदा रूप शाह। डोमेस्टिक में पाँच मैच, इनका ओवरऑल इंटरनेशनल करियर बता रहा हूँ, पाँच मैच में तीन विकेट है। ए, साबा नज़ीर का चार मैच चौबीस ओवर में दो विकेट है। अगर खेलते हैं तो मैं शायद साबा नज़ीर, सईदा रूप शाह दोनों को ट्राई करूँगा। आर शमीम तो खेले थे, अच्छा खेला था। Mahim Tariq right arm medium है, ठीक है, तो मैं शायद इनको ड्रॉप और रोटेट करने का थोड़ा सा रिस्क ले सकता हूँ। नो डाउट रिस्क होगा, डेथ में भी करा सकते हैं, बट स्टिल मैं शायद रिस्क ले लूँ महिम तारिक को ड्रॉप करने का। अगर मुझे साबा नज़ीर या तो सादिया अरूब शाह मिल गया तो मैं इनको जरूर ट्राई करूँगा। बाकी कुछ एक आधा रिस्क ले लेना। After toss final update, not final team, final update आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। कुछ ऊपर पॉइंट्स मेरे से मिस हुआ तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। लाइक नस्टा संधू अगर खेलते हैं तो क्या कर सकते हैं, पच्चीस मैच एट्टी फोर ओवर बाईस विकेट, बट आपको खेलेंगे लगते हैं नहीं खेलेंगे, सीनियर के लिए खेलेंगे, ठीक है। कैप्टन चॉइसेस कायनात अगर खेलते हैं तो डिफॉल्ट है। ऐमन अनवर अच्छे ऑप्शन है, अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना लेना। सुग्रीम पंत हो जाएंगे, एस नज़ीर और एस इकबाल। मेरा मुझे लगता है कि चेजिंग थोड़ा ज़्यादा ईजी है कंपेयर टू बैटिंग फर्स्ट, तो मैं वन साइडेड टीम बनाना पसंद करूंगा। बट नो डाउट अगर वेस्ट इंडीज वोमेन थोड़ा वीक है बट बहुत ज़्यादा वीक नहीं है, ठीक है। वो अगर बॉलिंग फर्स्ट किया तो अच्छा खासा करेंगे, तो उनसे भी बॉलिंग बॉलर्स ले लेना। सुग्रीम अच्छे पंत है, नज़ीर बहुत अच्छे पंत है, सदिया इकबाल अच्छे पंत है, ऐमन अनवर एक सेफ ऑप्शन है, कायनात इम्तियाज़ तो obviously safe captain vice captain pick हो जाते हैं। बाकी फाइनल अपडेट आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। आयशा, ओमाइमा, आर विलियम्स, मैंने यहाँ पे ज़्यादा टिंकर नहीं किया बिकॉज ओमाइमा खेलते तो शायद ओपनिंग करेंगे, अगर नहीं खेलते तो नहीदा खान, अगर नहीदा खान भी नहीं खेलते तो सिद्रा अमीन ओपन करेंगे आयशा जफर के साथ।
Are boys को मैंने रख लिया, जो मुझे लगता है कि विद बैट ज़्यादा कैपेबल है कंपेयर टू सिद्रा नवाज। कायनात कैप्टन है हमारे, आर शमीम वाइस कैप्टन है, कियाना जोसेफ जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, के स्कल्स, एस सुग्रीम। मैंने तीनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को ट्राई किया। मैंने किसको नहीं लिया, मुंगरी मुंगरो मुंगरो जिसका नाम है, मुंगरो को मैंने नहीं लिया because मुंगरो ना राइट आर्म ऑफ स्पिनर है एंड इनके पास एक भी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन नहीं है, तो सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है। तो मैं थोड़ा रिस्क लिया हूँ, जिन्होंने सक्सेसफुल थे मुंगरो, उनके जगह मैंने लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स कियाना जोसेफ को लिया। आयमन अनवर मेरी टीम का मस्ट पिक है, सादिया इकबाल मस्ट है, आर शमीम मस्ट है। बाकी एक आधा चेंजेस हो सकते हैं तो चेंजेस कर सकते हो एंड इन्वेस्ट कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी। After toss final update Telegram पे मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, bye.